हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मन और स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल doinminutes में। आज की इस वीडियो में आप देख सकते हैं हमारे सामने एक एवन की न्यूक cycle है, जिसमें हम आपको गियर को इंस्टॉल कर कर दिखाएंगे। तो पहले आप देख सकते हैं cycle बिल्कुल सिंगल स्पीड की है, इसमें कोई भी गियर इंस्टॉल नहीं है। सबसे पहले आपको cycle को उल्टा कर लेना है, पूरा स्टेप मैं आपको बताऊंगा। उल्टा कर कर आपको एक्सल के दिए गए दोनों नट्स को लूज़ कर लेना है। हम लोग लूज़ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें व्हील को बाहर निकालना है। व्हील को बाहर निकालने के बाद ही हम लोग नेक्स्ट अपने सारे प्रोसीजर को one by one step by step कर पाएंगे। व्हील जैसा ही हमारा बाहर आ जाएगा, इसमें सिंगल स्पीड की फ्री व्हील को आपको रिमूव करना पड़ेगा। ऐसा इसलिए हम लोग करते हैं क्योंकि जब तक हम लोग अपनी सिंगल स्पीड वाली फ्री व्हील को नहीं निकालेंगे, इसमें मल्टी स्पीड की फ्री व्हील को हम लोग लगा ही नहीं सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक टूल का यूज़ किया जिसे हम फ्री व्हील रिमूवर टूल कहते हैं। ये स्पेसिफिकली एक सिंगल स्पीड की फ्री व्हील को निकालने के लिए ही डिज़ाइन किया गया होता है। काफ़ी ईजी तरीके से इसकी मदद से आप फ्री व्हील को रिमूव कर सकते हैं। उसके बाद ये रहा हमारा 6 स्पीड का फ्री व्हील। फ्री व्हील देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का है। अगर आपके cycle में पहले से एक्सल नहीं लगी हुई है, 7.5 इंच की छोटी वाली एक्सल है, तो आपको एक्सल भी रिमूव करना पड़ेगा। फ्री व्हील हमने लगा लिया। उसके बाद हमारी जो गंदी वाली चेन है, देख सकते हैं इतना ओवर ऑयलिंग इसमें करा हुआ था कि पूरा चेन हमारा एकदम बर्बाद हो गया। तो ये वाली चेन तो हमारी यूज़ नहीं हो पाएगी, तो हम लोग इसके पुराने वाले चेन को पूरी तरीके से हटा देंगे, क्योंकि ये वाली चेन का आमतौर पर जो हमारे सिंगल स्पीड वाली cycle में जो चेन होती है वो मोटी वाली चेन होती है। फिर हम तो उसमें गियर लगा लेंगे, फिर हो सकता है कि उसके अंदर मोटी होने के कारण थोड़ा सा नॉइज़ आएगा, स्लीपिंग का प्रॉब्लम आएगा, और चेन तो ऐसे पूरी तरीके से ख़राब हो गई। तो मैंने चेन को तोड़ने के लिए चेन टूल का यूज़ किया। आप चाहे तो छेनी और हथौड़ी का भी मदद ले सकते हैं, कांटी की मदद से भी चेन को हटा सकते हैं। बिल्कुल सिंपल सा प्रोसीजर होता है। उसके बाद इसके आगे में जो हमारा क्रेंक लगा हुआ था वो सिंगल स्पीड वाला क्रेंक लगा हुआ था। सिंगल स्पीड का मतलब ये वाला होता है जो नॉर्मल वाली चेन को सपोर्ट करता है। अगर हम लोग गियर लगा रहे हैं और गियर का चेन सोचेंगे कि ये वाले क्रेंक सेट में चला लें, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है, बिल्कुल ये सक्सेस नहीं होगा, गियर का चेन इसके अंदर जाकर स्टक हो जाएगा। तो क्रेंक को बाहर निकालने के लिए हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे क्रेंक ओपनर टूल का यूज़ कर रहे हैं। क्रेंक ओपनर टूल में दो सिरा होता है, एक सिरा को आपको अपने क्रेंक के अंदर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लगाकर टाइट कर देना होता है, और दूसरा वाला जो हमारा बोल्ट होता है उसे जैसे ही हम टाइट करेंगे, पुलर जो होता है वो क्रेंक को बाहर की तरफ से खींचने लगता है। यही वाला सेम प्रोसीजर करेंगे तो आपका जो क्रेंक है वो बाहर की तरफ से अंदर आ जाएगा। अगर आपके पास क्रेंक पुलर नहीं है तो थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम आएगा, पर दूसरी तरफ से आप हथौड़ी या फिर एक छेनी की मदद से कुछ इस तरीके से स्ट्राइक करेंगे तो आपका बाहर आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रहा हमारा गियर वाला क्रेंक। गियर वाला क्रेंक बहुत लोगों को लगता है कि अरे ये तो सिंगल स्पीड का, इसमें गियर वाला क्रेंक कैसे आप कर सकते हैं। गियर क्रेंक इसलिए हम लोग इसे कहेंगे क्योंकि इसका जो तीथ होता है पतला होता है, ये गियर वाली चेन को सपोर्ट करता है। सेम यही इसी टाइप का ही पहले से लगा हुआ था, लेकिन उसकी जो तीथ थी वो मोटी थी, इसलिए उसके अंदर गियर वाली चेन स्टक कर जाएगी, पूरी अंदर चली जाएगी, लेकिन बाहर फ्रीली मूव नहीं करेगा। इसीलिए हम लोग इसमें सिंगल स्पीड की क्रेंक सेट को लगा रहे हैं ताकि जो हमारा गियर का चेन है काफ़ी अच्छी तरीके से लग जाएगा। आप लोग भी कोशिश करें, अगर पीछे वाली कोई भी गियर लगा रहे हैं, 5 6 7 8 9 कोई भी स्पीड की गियर लगा रहे हैं, तो सामने में कम से कम एक क्रेंक लगा ले और एक गियर की चेन लगा ले, उससे आपका जो परफॉर्मेंस है और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। तो यहाँ पर हम लोग अब पैडल को लगा लेंगे। क्रेंक सेट को लगाने का प्रोसीजर आपने देखा, अच्छी तरीके से पहले लगाकर आपको ठोक लेना है। क्रेंक सेट बहुत लोग होता है सिंपल से आप एक्सल में लगाते हैं, नट टाइट कर देते हैं, फिर बॉबल का प्रॉब्लम आ जाएगा।
एक्सल को मैंने मेज़र किया था, इसके अंदर एक्सल थी जो लंबी साइज़ की लगी हुई थी, इसे हम थोड़ा सा एडजस्ट कर कर इसके अंदर लगा देंगे। तो स्पेस को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर नट बोल्ट को पहले से लगा दिया, अच्छी तरीके से हम इसे टाइट कर देंगे और थोड़ा सा हो सके तो वॉशर का यूज़ करना है और लगाकर इसे टाइट कर देना है। ये रहा हमारा डिरेलर, डिरेलर को हम लोग लगाएंगे। आप चाहे तो Venum का डिरेलर यूज़ करें, Starlit का डिरेलर यूज़ करें या फिर इस मॉडल का कोई भी डिरेलर यूज़ करते हैं, सबके अंदर आपको सेम ही फंक्शन मिलता है, कुछ भी ज़्यादा आपको डिफरेंस नहीं मिलेगा। डिरेलर में के दिए गए नट को टाइट कर लेने के बाद सिंपल से आपको फ्रेम में कुछ इस तरीके से अपने व्हील को रख देना है। उसके बाद आपको पूरे नट को अच्छी तरीके से टाइट कर लेना है। देख सकते हैं अभी हम लोग नट को रखेंगे और अच्छे अच्छे से धीरे से धीरे टाइट करेंगे। उसके बाद आपको व्हील की अलाइनमेंट ज़रूर कर लेनी है नट को टाइट करने के टाइम में। हमारा जल्दी से देख लीजिए, हम लोग पीछे वाले जो हमारा व्हील था वो अच्छी तरीके से लग गया। उसके बाद हम लोग पुरानी वाली ग्रिप को निकाल रहे हैं, तो ग्रिप कई बार फंस जाता है, स्टक हो जाता है, तो हैमर की मदद से मारने पर थोड़ा सा लूज हो जाता है, फिर वो निकल जाता है। उसके बाद हम लोग अपनी ब्रेक लीवर को निकालेंगे। ये रहा हमारा फ्रंट वाला ब्रेक लीवर। फ्रंट वाले ब्रेक लीवर को हम लोग पाँच नंबर के एलन की से निकालेंगे और बाहर आ जाएगा। ये रहा हमारा shifter, कुछ इस तरीके से काम करता है। नीचे की तरफ से आपको पुश करना पड़ता है, वो फिंगर की मदद से आपको प्रेस करना होता है। कुछ इस तरीके से सेम यही प्रोसीजर होता है। और ये वाली जो shifter काफ़ी अच्छी क्वालिटी की होती है। अगर आप 6 Speed की gear kit खरीद रहे हैं तो कोशिश करें इस टाइप की एक shifter यूज़ कर ले, क्योंकि जो गोल घुमाने वाला shifter होता है पहले काफ़ी ज़्यादा यूज़ में आता था, अब थंब एंड फिंगर वाला है, काफ़ी अच्छा होता है, लॉन्ग लास्टिंग भी होता है। कोशिश करें यही वाला यूज़ कर ले, बहुत अच्छी क्वालिटी में भी आपको ये मिल जाएगा। उसके बाद ग्रिप फिर से जाम ना हो जाए इसलिए हम लोग उसमें थोड़ा सा ल्यूब कर दिया था, ग्रीस को लगा दिया था। लगाने के बाद एडजस्ट करेंगे और पाँच नंबर की एलन की की मदद से आप इसे पूरी तरीके से टाइट कर ले। अकॉर्डिंग टू आप अपने अकॉर्डिंग देख लेना कितना आपको ऊपर रखना है, कितना आपको नीचे रख लेना है। मैंने यहाँ पर अपने हिसाब से इसे रखकर टाइट कर दिया। उसके बाद हम लोग यहाँ पर चेन यूज़ कर रहे हैं। गियर की जो चेन है, ये एक्चुअली में गियर की चेन है, नॉर्मल वाली चेन मत यूज़ कर लीजिएगा, क्योंकि क्रैंकसेट भी आपने लगा दिया, वो गियर वाला लगा दिया तो नॉर्मल वाली चेन का कोई मतलब ही नहीं होता। वैसे भी हमारा चेन काफ़ी पुराना हो गया था, बिल्कुल गंदा ही हो गया था, उसमें मोबिल वगैरह जाने से वो तो गंदा हो जाता है। तो नई वाली चेन का हम लोग यूज़ करेंगे। पीछे से हमेशा डालने टाइम में, I mean to say derailleur में जब भी आप चेन को डालेंगे, चेन को डालने टाइम आपको केज के अंदर अच्छी तरीके से देख लेना है कि वो पूरी तरीके से अंदर गई है कि नहीं गई है। उसके बाद क्रैंकसेट पर रखकर कुछ इस तरीके से चेन की लेंथ को मेज़र कर लेना। बहुत लोग होते हैं लंबे चेन, जो पूरा चेन आता है उसे लगा देते हैं बिना मेज़र किए हुए, तो चेन थोड़ा लंबा हो जाता है, तो शिफ्टिंग में थोड़ा सा प्रॉब्लम आएगा। तो देख ले कुछ इस तरीके से, अगर एक दो लिंक कम भी करना पड़ रहा है, आपको कट करना पड़ रहा है तो बिल्कुल कट कर दे। उसके बाद देख सकते हैं हमने यहाँ पर बस सिंपल सा इसे अभी फंसाया है। फंसाने के बाद हम इसे प्लायर की मदद से टाइट कर देंगे। टाइट करने के बाद अगर आपसे नहीं हो रहा है तो चेन टूल का यूज़ कर ले या फिर हैमर की मदद से ही रख कर अच्छी तरीके से ठोक कर टाइट कर ले, क्योंकि चेन को जितना अच्छी तरीके से आप टाइट करेंगे, हो सकता है कि पैडलिंग करने टाइम आपका जो चेन है वो स्लिप नहीं करेगा, टूट भी जाता है कई बार। कई बार तो आप cycle में चेन को लगाएंगे, थोड़ा सा कुछ दिन चलाएंगे या कुछ किलोमीटर चलाने के बाद चेन पे प्रेशर पड़ता है, चेन आपका टूट जाता है। तो उसका वही रीज़न होता है कि जो हमारी गियर वाली चेन होती है उसके अंदर लिंक जो हमारा होता है ना काफ़ी छोटा होता है, पतला होता है, तो काफ़ी सावधानी से ये वाला काम आपको करना पड़ता है। या तो आप हैमर की मदद से अच्छे तरीके से हैमरिंग कर देंगे, फिर भी आपका चेन अच्छी तरीके से लॉक हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने चेन टूल का भी यूज़ किया और प्लायर की मदद से अच्छे तरीके से इसे लॉक कर दिया है।
उसके बाद हम अपनी चेन को चढ़ाएंगे, उसके बाद हम अपने पैडल को रोटेट करके देखेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा भी वाइब्रेशन आ रहा है, तो हम इसे रोकते हैं और हम लोग सबसे पहले इसे मिला लेंगे डिरेलर को एडजस्टमेंट करने के टाइम में, क्योंकि हो सकता है लिमिट स्क्रू और एल एल और एच वाली स्क्रू को भी हमें मिलाना पड़ जाए। तो सबसे पहले हम लोग अभी इसके गियर को, वायर को लगा लेते हैं हाउसिंग के अंदर। तो अच्छी तरीके से ल्यूब कर ले, बिल्कुल कंजूसी नहीं करना, अच्छी तरीके से आपको इसके ग्रीस लगा देना है। ग्रीस लगाकर पूरी जो आपकी हाउसिंग है उसे अंदर डालकर कुछ इस तरीके से लगा देना है, जैसा कि मैंने आपको आपको दिखाया है। उसके बाद आप आते हैं हम लोग अपनी बैक साइड वाले डिरेलर में। डिरेलर में कुछ इस तरीके से अभी हम लोग लगा लेते हैं और पैडल को रोटेट कर कर देखेंगे। उसके बाद हम लोग एडजस्टिंग स्क्रू को मिलाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो गियर है अभी यहाँ पर कुछ शो कर रहा है, पाँच नंबर पर है, छः पर नहीं आ रहा है। तो हमें एच वाले स्क्रू को थोड़ा सा लूज़ करना पड़ेगा। एच वाले स्क्रू को लूज़ करेंगे, पैडल को रोटेट करेंगे और देख सकते हैं आप गियर हमारा है जो अभी भी नहीं नीचे आ रहा है। तो बस यही सेम प्रोसीजर होता है। एच वाले स्क्रू को आप लूज़ करते रहे और पैडल को रोटेट करते रहेंगे तो आपका जो चेन है वो धीरे धीरे नीचे की तरफ में शिफ्ट करने लगेगा। एल स्क्रू को भी कुछ इसी तरीके से एडजस्ट करना होता है। उसके बाद देख सकते हैं बिल्कुल चेन हमारा सिक्स स्पीड पर आ गया है। उसके बाद आपको क्या करना है, एंकर बोल्ट में अच्छी तरीके से वायर को लगा के प्लायर से खींच लेना है। बहुत लोग होता है कि shifter में कर देते हैं एक नंबर नीचे में डिरेलर को करते हैं छः नंबर पर टाइट कर देते हैं, बिल्कुल नहीं करना है। shifter में आपको रखना है, यहाँ पर छः नंबर चेन देख लेंगे छः नंबर पर, उसके बाद ही प्लायर से खींचेंगे अच्छी तरीके से, कोई स्लैग ना रहे। उसके बाद ही एंकर बोल्ट को टाइट करे। तो ये वाला जो प्रोसीजर है दो तीन बार आप बैक करके देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा। देख सकते हैं अभी हम लोग गियर को शिफ्ट कर कर देखते हैं तो गियर देख सकते हैं हमारा बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर शिफ्ट कर रहा है। एक प्रॉब्लम, अगर आपका बड़े वाले से भी बाहर की तरफ में चेन गिर जाता है तो आपको एल वाले स्क्रू को टाइट करना पड़ेगा। टाइट कैसे करेंगे, सबसे एक नंबर पर जाके एल वाले को टाइट कर देंगे, थोड़ा थोड़ा सा आपको टाइट करना है। यही सेम प्रोसीजर होता है, जैसे कि चेन आपका बार बार गिर जा रहा है सपोज करो, तो आपको चेन को पहले एक तरीके एक तरीके से चढ़ा लेना है, बिल्कुल यही सेम प्रोसीजर होगा। चढ़ा लेने के बाद एल वाले स्क्रू को थोड़ा थोड़ा सा टाइट करेंगे ताकि हमारा चेन बाहर की तरफ ना गिरे। उसके बाद फिर पैडल को रोटेट कर कर देखेंगे। उसके बाद भी अगर सपोज कीजिए आपका चेन बाहर की तरफ गिर जाता है तो फिर से आपको क्या करना है, एक दो नंबर पर जाएंगे, थोड़ा सा डिरेलर को उंगली से पुश करेंगे, उसके बाद लिमिट स्क्रू को टाइट करेंगे, एल वाले स्क्रू को टाइट करेंगे जब सबसे बड़े वाले पे गिरेगा, एच वाले स्क्रू को टाइट करेंगे जब आपका जो फ्री व्हील है वो सबसे छोटे वाले पे रहेगा या छोटे वाले से बाहर की तरफ गिर जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गियर जो हमारा काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पे वर्क कर रहा है। आप देख सकते हैं शिफ्टिंग से भी कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा, पैडल को उल्टा रोटेट करने पर भी चेन हमारा फॉल नहीं हो रहा है। बिल्कुल अच्छी तरीके से हमारा जो गियर है वो शिफ्ट हो चुका है। shifter की बात की जाए तो shifter को कुछ इस तरीके से आपको चेंज करना होता है। देख सकते हैं नीचे थंब की मदद से हम लोग प्रेस करते हैं, फिंगर की मदद से हम लोग गियर को कम कर लेते हैं। यही थंब है फिंगर shifter का यूज़ होता है आमतौर पर, काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें आउटपुट मिल रहा है। ये वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर आप हमें कमेंट कर कर बताएगा। ये सारे पार्ट्स को परचेस करना है तो doinminutes की एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। गूगल प्ले स्टोर पर आपको ये सारे पार्ट्स मिल जाएंगी। गूगल प्ले स्टोर पे जाना है, doinminutes लिखना है, हमारी एप्लीकेशन मिल जाएगी, आप डाउनलोड कर लीजिए। नहीं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको परचेजिंग लिंक दे दूंगा, आपको doinminutes कंपनी का नंबर भी मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चाहे तो वहाँ से ऑर्डर कर सकते हैं। तो मिलते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट वीडियो में।